आज के सेशन में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि इसके अंदर ना आपको थोड़ा सा बहादुरी वाली स्टोरीज हैं, वेलर वाली स्टोरीज हैं, तो और ज़्यादा आपका इंटरेस्ट बनने वाला है। आज हम एक तो रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में तो देखेंगे देखेंगे, साथ में हम देखेंगे कि जो सिख वाले लोग थे, जितने भी सिख लोग थे, उन्होंने कैसे इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। और एक कोमाटा मारू अजीब सा नाम है ये, तो वो शिप का इंसिडेंट देखेंगे कि क्या हुआ। और साथ में जो गदर पार्टी ने, यानी कि सिखों ने एक पार्टी बनाई थी गदर पार्टी, जो फॉरेन में बनाई थी, कैसे उसने भारत के अंदर आके फिर ब्रिटिश राज के अगेंस्ट अपना काम किया, वो कुछ कुछ चीज़ें हैं हम इसके अंदर चेकआउट करते हैं। आइए एक एक करके देखते हैं। आप देखिए कि 1913 की अब बात होने जा रही है। 1913 में क्या है कि रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड का टाइटल देते हैं ये अंग्रेजी लोग। नाइटहुड का टाइटल एक ऐसा टाइटल होता था कि जो सम्मान के लिए दिया जाता था, और एक तलवार होती थी, तलवार यूं गार्ड के आगे, राजा के आगे यूं झुक जाइए तो राजा आपको सम्मान देगा, उसको नाइटहुड टाइटल बोला जाता था। तो ये ऐसे ऐसे टाइटल दिया करते थे लुभाने के लिए भारतीयों को। अब एक और चीज हुई कि नेशनल एंथम जो है वो अगर हमसे पूछ ली जाए कि कौन से राग में बना है, तो हम बोलेंगे संकरा भ्रमण राग है, जो संकरा भरनम राग, इसके अंदर हमारा नेशनल एंथम बना हुआ है। फिर इंग्लिश ट्रांसलेशन जो हमारे नेशनल एंथम की, उसको क्या बोला जाता है, the morning song of India. ये अक्सर एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, मैंने सारी चीजें कवर कर ली हैं इसके अंदर। फिर इसके साथ साथ आप देखिए कि जो नेशनल एंथम है सबसे पहले कौन से कांग्रेस के सेशन में गाया गया था, तो ये 1911 के अंदर कलकत्ता सेशन हुआ था एक, वहाँ हुआ था, वहाँ गाया गया था। ये मैंने पहले भी बता रखा है, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी है। फिर इंडिया ने जो इस सॉन्ग को नेशनल एंथम मान लिया था, कब माना था, 24 जनवरी 1950 को इसको भारत ने अपना नेशनल एंथम अडॉप्ट कर लिया था। और इसका पहले नाम क्या हुआ करता था, पहले हुआ करता था भारत विधाता, बोलते हैं ना भारत भाग्य विधाता, तो इसका नाम था भारत विधाता, ये इसका पुराना नाम हुआ करता था नेशनल एंथम का। फिर नेशनल एंथम जो था वो पब्लिश कौन सी किताब में हुआ, तो तत्वा बोधिनी नाम की एक किताब है, उसके अंदर इसको पब्लिश किया गया। और टैगोर जो है उन्होंने सिर्फ भारत का ही नहीं बांग्लादेश का भी लिखा है नेशनल एंथम, जिसका नाम है अमार सोनार बांग्ला, ठीक है, हमारा सुनहरा बंगला। तो एक और चीज है कि जीवन स्मृति जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर की क्या है, ऑटोबायोग्राफी है। और गांधी जी ने इनको ही गुरुदेव का टाइटल दिया था, गुरुदेव का। और यूजुअली अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन्होंने तीन देशों के नेशनल एंथम लिखे हैं, लेकिन इन्होंने दो के ही लिखे हैं, भारत के और बांग्लादेश के। जो तीसरा है श्रीलंका का, वो इन्होंने नहीं लिखा है। वो क्या है कि इन्होंने सिर्फ इंस्पायर किया था आनंद समरकून को कि वो श्रीलंका का मतलब अपने लिटरेचर से एक तरह से इंस्पायर किया था कि वो लिख पाए, तो फिर उन्होंने ये, इन्होंने नहीं लिखा है, ये आनंद समरकून ने लिखा है। और इन्होंने क्या किया था, क्यों इनको लोगों को बहुत नॉलेज हुआ करती थी, ये राइटर लोग थे, इनको, इनका दिमाग तेज क्यों था, नॉलेज क्यों थी, क्योंकि इन्होंने 30 से भी ज़्यादा कंट्रीज थी ना, जो पांच कॉन्टिनेंट में 30 से भी ज़्यादा कंट्रीज घूम रखी थी, वहां जाके सब इन्होंने देख रखा था। अगर ये सिर्फ भारत में रहते तो इनको तो पता ही नहीं होता कि दीन दुनिया में चल क्या रहा है, तब तो पता लगता कि बाहर वाले विदेशों में लोग क्या कर रहे हैं। दूसरा, <clears throat> इन्होंने विश्व भारती यूनिवर्सिटी भी स्थापित की थी शांति निकेतन में, वेस्ट बंगाल में इन 1921। तो ये मोटा मोटे तौर पे इनके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है रविंद्रनाथ टैगोर की। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं यही नाइटहुड का टाइटल ये जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद छोड़ देंगे, तो अब उस पर तो बाद में आएंगे। अब हम आते हैं थोड़ा सा हीरोइक चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। देखिए यूजुअली हमारे लोग जो हैं वो यही सोचते हैं कि जैसे भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद, इन्हीं के बारे में पता होता है, और यूजुअली हम भी यूट्यूब पे इन्हीं के बारे में बताते हैं, ज़्यादा लोग के बारे में हम भी कभी डिस्कस नहीं करते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पे आपने इस पूरे के पूरे सेशंस पे भरोसा किया हुआ है, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं कोई भी चीज़ छोड़ूँ ना, और भारत के इतिहास में जहाँ बहादुरी की चीज़ें हैं वो मैं ज़रूर आपको बताऊँ। अभी तक हम ये पढ़ के आ चुके हैं कि जो जितनी भी बहादुरी की चीज़ें हो रही थी, जो भी लोग गरम दल वाले थे उनको उनकी एक भी चलने नहीं दी जा रही थी। अभी नरम दल वाले क्या कर रहे थे, एक तरह से उनका साथ छोड़ चुके थे। हालांकि नरम दल जो था, यानी कि कांग्रेस की बात कर रहा हूं, वो उनका भी वो भी पूरे वीक हो चुके हैं, लेकिन फिर भी वो क्या है कि गरम दल वालों को साथ के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं थे। एक बारी पिटाई हो चुकी थी ना उनकी, इसलिए। अब क्या है यहाँ पे कि कुछ लोग ऐसे थे, भारतीय ही थे, लेकिन जो बाहर विदेशों में बसे हुए थे। इन्होंने क्या सोचा, इन्होंने सोचा कि हम कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं भारत की आज़ादी में। तो इन्होंने क्या किया, गदर पार्टी बनाई सैन फ्रांसिस्को के अंदर, यूएसए के अंदर। और इसके फाउंडर कौन कौन थे, लाला हरदयाल, करतार सिंह सराभा, अब्दुल हफीज बरकतुल्ला, और ये जो हैं ये बहुत बड़े व्यक्ति हैं सोहन सिंह भाकना, ठीक है, इनके बारे में भी अभी मैं बताऊंगा। जो भगत सिंह है ना, वो भी इन्हीं लोगों से इंस्पायर्ड है, गदर पार्टी से इंस्पायर्ड है। वो अभी आपको चीजें देखेंगे ना जब आप, आपको तब समझ में आएगा कि जो भगत सिंह ने किया ना, वो इन्हीं लोगों ने जो किया है ना, उसी का ही एक मॉडिफाइड वर्जन भगत सिंह ने अपनी लाइफ के अंदर किया। अब इसको समझेंगे तो आपको क्लियर होगा। देखिए ये बाहर एक पार्टी बनाई गई, इसमें बहुत सारे लोग शामिल हुए, स्पेशली जो लोग थे, वैसे तो इसके अंदर ये सीधा सीधा बोला गया था कि रिलीजन को हम बिल्कुल एक प्राइवेट चीज़ मानते हैं कि आप अपना निजी जो भी है, कोई भी रिलीजन हो, उसको निजी रखिएगा, यहाँ पे रिलीजन की बात नहीं करेंगे इस पार्टी के अंदर। हम लोग सिर्फ ये बात करेंगे कि भारत को आज़ादी कैसे दिलानी है और ब्रिटिश चार के परखच, ब्रिटिश राज के परखच्चे कैसे उड़ाने हैं, ठीक है भाई। तो ये जो है सोहन सिंह भाकना, ये इनके मेन लीडर हैं। तो ये पूरे का पूरा प्लान बनाते हैं, ये फिर लोग, बहुत सारे लोग को अपने साथ जोड़ते हैं, मजदूरों को एक साथ अपने साथ जोड़ते हैं, और जो भी विदेशों में पंजाबी रह रहे हैं या भारतीय रह रहे हैं, हिंदू रह रहे हैं या कोई मुस्लिम रह रहे हैं, उनको अपने साथ जोड़ना शुरू करते हैं। ये तो थे फ्रांसिस्को के अंदर, यूएसए के अंदर, और जितने भी आसपास के एरिया के या चाहे वो जर्मनी के, मतलब कि इंडियन रेवोल्यूशनरीज, बहुत सारे विदेशों में रह रहे थे भाई इंडियंस, जो वहां बैठे बैठे ही ये काम कर रहे थे भारत की आज़ादी के लिए, समझ रहे हैं आप। वहां से फंडिंग भेजते थे, वहां से आर्मामेंट्स भेजते थे, बहुत कुछ होता था, हथियार भेजते थे। नहीं तो यहाँ इंडिया वाले जो लोग थे वो कहाँ से इतना पैसा ले आएंगे, ब्रिटिश वाले उनको पैसा लेने कहाँ दे रहे थे।
सारा का सारा पैसा तो जा रहा था लंदन के अंदर, तो यहाँ तो वैसे ही कुछ नहीं बच रहा था भारत के अंदर। तो ये लोग बेचारे वहाँ पे रात दिन रात दिन मेहनत करके यहाँ पे पैसा भेजते थे, जिससे कि ये सारे के सारे रेवोल्यूशंस जो है ना चलाए जाते थे। और यहाँ पे इन्होंने एक रूल बना दिया था कि जो भी लोग हैं इसमें जुड़ेंगे हमारे साथ, वो मेहनत करेंगे और मेहनत करने के बाद हर महीने एक डॉलर दिया करेंगे। अब इसमें इन्होंने क्या किया, एक अखबार निकाली, द गदर के नाम से एक अखबार निकाली, और उसके अंदर इन्होंने बहुत कुछ ऐसी स्ट्रॉन्ग राइटिंग्स लिखनी शुरू कर दी। और उस अखबार को सिर्फ हिंदी या पंजाबी भाषा तक सीमित नहीं रखा, उसको उर्दू में भी, पश्तो में भी, हर बंगाली में भी निकाला, हर लैंग्वेज में निकाला और देश विदेशों में पहुंचाना शुरू किया। यानी कि अलग-अलग देशों में पहुंचाना शुरू किया, चाहे वो जर्मनी हो, यूएसए हो, या फिर यहाँ पे भारत के अंदर भी उसको हर घर तक पहुंचाने की कोशिश की इन्होंने, ताकि लोगों को एक जागरूकता मिले कि हाँ यहाँ पे लोग खड़े हो रहे हैं उनके लिए, विदेशों में भी जो है स्ट्रांगली लोग खड़े हैं इनके लिए। तो इस तरह से ये पूरे का पूरा प्लान बनाते हैं और बहुत सारे लोग को अपने साथ जोड़ लेते हैं। अब होता क्या है कि ये जो है, अब आगे आएगा कोमागाटा मारू इंसिडेंट आएगा, उसमें भी यही हेल्प करते हैं बाबा गुरदित की। लेकिन अभी मैं यहाँ पे बता रहा हूं आपको, ये लोग क्या करते हैं, ये बहुत सारे लोग मिलते हैं। एक इनमें एक और लीडर है करतार सिंह सराभा नाम के, ये देखिए, ये, ये जो है करतार सिंह सराभा, ये पंद्रह साल की उम्र में ही ज्वाइन कर लेते हैं इनको। ये जो है इन लोगों को पंद्रह साल की उम्र में ही ज्वाइन कर लेते हैं। अब यही वो व्यक्ति हैं जिनको भगत सिंह फॉलो किया करते थे, करतार सिंह सराभा, ठीक है, इसके बारे में बहुत सारे लोग को पता नहीं होगा। तो ये जो पर्सन है करतार सिंह सराभा, पंद्रह साल की उम्र में इन्होंने ज्वाइन किया और हमने पता है कि तेईस साल की उम्र में भगत सिंह को फांसी हुई थी। और मैं आपको अब कमाल की बात बताने लगा हूं, आपके रोंगटे ना खड़े हो जाए कि उन्नीस साल की उम्र में करतार सिंह सराभा को फांसी हुई है, है ना जबरदस्त चीज की। भैया कैसे इनके अंदर वो वेलर था, कैसे इनके अंदर वो जोश था कि इन्होंने ये सब कारनामे कर डाले। ये व्यक्ति जो है करतार सिंह सराभा, इन्होंने भी इनको ज्वाइन किया यूएसए के अंदर ही, और इन्होंने क्या ट्रेनिंग ली, सबसे पहले इन्होंने हवाई जहाज चलाना सीखा, हवाई जहाज की ट्रेनिंग ली। फिर इन्होंने ये जो अपना डेटोनेशंस की ट्रेनिंग ली, यानी कि बॉम्ब बनाने की ट्रेनिंग ली अमेरिकन से ही, और पूरा का पूरा तैयार होके ये और सोहन सिंह भाकना, बहुत सारे लोग जो है ना, आप ये समझिए, मैं शॉर्ट में बता रहा हूं सब कुछ। तो ये लोग क्या है कि भारत की तरफ रवाना हुए। रवाना कब हुए? जब वर्ल्ड वॉर वन, आप देखिए ये 1913 की बात चल रही है, तो ये 1914 के आसपास भारत की तरफ आने को रवाना हुए। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे 1914 में वर्ल्ड वॉर वन स्टार्ट हुआ, और वर्ल्ड वॉर वन में इन लोगों ने फायदा उठाया कि भैया भारत मतलब जो ब्रिटेन है, जिन जिन कंट्रीज के अगेंस्ट लड़ रहा है, वहां वहां के लोगों को अपने साथ मिलाया, एक अच्छी खासी लोगों की सेना बनाई, आर्मामेंट्स इकट्ठे किए, पूरे के पूरे हथियार लेके ये लोग क्या है, ये आए कलकत्ता के पोर्ट के पास, वहां उतरे ये। अब वहां पे क्या है कि ये मिलते हैं रास बिहारी बोस से।
सॉरी रास बिहारी घोष से, नॉट बोस। तो रास बिहारी घोष ये वही है जिनका पंगा कहाँ पे हुआ था, वो जो कांग्रेस का सेशन हुआ था ना, जिसके अंदर सूरत स्प्लिट हुआ था और जिसके अंदर आ, हमारे जो बीजी तिलक साहब को ना बना के रास बिहारी घोष को बना दिया गया था। तो आप देखिए कि ये बड़ी कमाल की चीज़ है कि रास बिहारी घोष से मिलते हैं और कुछ ही समय में ब्रिटिशर्स को ये खबर हो जाती है। अब ये कमाल की चीज़ है क्योंकि उस टाइम पे तो कांग्रेस जो थी वो तो सपोर्टिव हो रही थी कि हाँ हम <clears throat> पहले सपोर्टिव नहीं थी कांग्रेस, बाद में सपोर्टिव होगी कि हाँ वर्ल्ड वॉर वन में हम हेल्प कर देंगे, ऐसा हाल चल रहा था कांग्रेस का। तो तो भैया यहाँ पे ये लोग खुश भी नहीं थे कांग्रेस की रणनीति से, मैं आपको सही बताऊं तो, कि ये वो जो कहते थे ना कि डोमिनियन स्टेटस, डोमिनियन स्टेटस, ये बोलते थे क्या होता है डोमिनियन स्टेटस, ये भी गरम दल की तरह सोचते थे, बोलते थे कि हमें तो पूर्ण स्वराज चाहिए। तो इन लोगों ने क्या किया, जैसे ही वहां पहुंचते हैं रासबिहारी घोष से मिलते हैं, कुछ समय के बाद ब्रिटिशर्स को खबर मिलती है और उसके बाद क्या होता है कि ये बहुत सारी जनसंख्या में जो आए होते हैं पकड़े जाते हैं। फिर इतने में करतार सिंह सराभा भी वहां पे उतरते हैं, वो भी रास बिहारी घोष से मिलते हैं और वो उनको इन्फॉर्म करते हैं कि अब ये देखिए ना कि ये अब पता नहीं, ये आपको समझना है कि कौन इसके पीछे षड्यंत्र कर रहा है, ये भी कमाल की चीज़ है, मैं इसीलिए पूरी भूमिका बांध के बता रहा हूँ। तो वो भी मिलते हैं और उनको बताते हैं कि बीस हजार सोल्जर हमारे और तैयार हो रखे हैं, वो भी आ रहे हैं, और इतने में ये भी ब्रिटिशर्स को पता लग जाता है और ब्रिटिशर्स सबको पकड़ लेते हैं जितने भी मैक्सिमम होते हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग बच के निकल जाते हैं। अब जो बच के निकल जाते हैं लोग, वो एक जगह इकट्ठे होते हैं और वहां भी रासबिहारी घोष साहब आते हैं और उनके सामने ही ये डिसाइड करते हैं ये लोग कि हम ऐसे ऐसे करके पूरी प्लानिंग करते हैं कि यहाँ पे ये पूरे का पूरा दंगा शुरू करेंगे ब्रिटिशर्स के खिलाफ, और मतलब फिरोजपुर के एरिया से शुरू करेंगे और फिर घूमते घूमते हम अंबाला या दिल्ली के एरिया के पास में मिलेंगे। तो जैसे ही अगले दिन इन्होंने ये काम शुरू करना होता है तो ऐसा इतिहास में लिखा गया है कि एक आदमी होता है कृपाल सिंह नाम का, जो पुलिस इन्फॉर्मर होता है, वो बता देता है ब्रिटिशर्स को। अब यहाँ भी रासबिहारी घोष जी बैठे हुए हैं इनके साथ, तो यहाँ पे अब मैं मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, आप खुद अपने हिसाब से समझिए कि पता नहीं कि कौन सी चीज़ कैसे चल रही है, we really don't know, क्योंकि इसके लिए तो बहुत ज़्यादा फिर एक एक पन्ने को पलट के देखना पड़ेगा और हम कोई हिस्टोरियंस तो है नहीं कि सीधा सीधा ब्लेम लगा दें किसी के ऊपर। तो इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा मौन हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है, फिर से इनके प्लान का पता लग जाता है ब्रिटिशर्स को और ये लोग बहुत बड़ी तादाद में हथियारों के साथ लैस पकड़े जाते हैं और बहुतों को जेल हो जाती है, कईयों को फांसी की सजा सुना दी जाती है, लेकिन इनके साथ इतने ज़्यादा तसीहे हो रहे होते हैं। अब जो बच जाते हैं तो ये डिसाइड करते हैं कि भैया वापस से कुछ लोग तो चले जाए, वो वापस से सैन फ्रांसिस्को चले जाइए, और कुछ लोग ये करतार सिंह सराभा को बोलते हैं, उनके कुछ साथियों को बोलते हैं कि आप लोग अफगानिस्तान चले जाइए, जैसे ही सही समय आएगा हम फिर से वॉर करेंगे। लेकिन करतार सिंह सराभा जब देखते हैं, ये है करतार सिंह सराभा, आप इनको एक तरह से भगत सिंह ही समझ लीजिए अभी के लिए, ठीक है। तो ये जब देखते हैं कि भैया ये मेरे साथी तो पिट रहे हैं यहाँ पे, बहुत परेशान हो रहे हैं, तो और मैं वहां पे जाके बैठ जाऊं तो ये तो मेरे लिए सही नहीं है, ये तो धोखा हो जाएगा। तो ये क्या करते हैं, ये जाके सीधा पुलिस वालों से पंगा ले लेते हैं, अपने दोस्तों के साथ जाके जो इनके साथ क्रांतिकारी होते हैं, ये सीधा उनसे पंगा ले लेते हैं और वहाँ पे अच्छी खासी झड़प होती है। लेकिन अब ये तो लिमिटेड नंबर में है और वो इतने नंबर में, तो इनको पकड़ लिया जाता है और फिर इनको जेल में डाला जाता है। जेल में भी ये क्या करते हैं, बहुत सारा कभी हंगर स्ट्राइक कर दी, कभी कुछ कर दिया, कभी कुछ कर दिया, ताकि वहाँ पे जो कैदी लोग हैं उनको भी अच्छा खाना मिल पाए, अच्छा ट्रीटमेंट मिल पाए। अब ये देखिए लगभग ये 19 साल की उम्र में है, इनके ऊपर ट्रायल चलाया जाता है जेल के अंदर। जब इनको कोर्ट में लेके जाया जाता है तो वहाँ पे जज इनके वेलर से प्रभावित हो जाता है। भैया जज भी प्रभावित हो रहा है कि ये बात क्या चल रही है, समझ रहे हो? जज कौन होता है? जज एक बहुत बड़ी हस्ती होती है जो अपने दिमाग से काम लेता है भैया, वो अगर प्रभावित हो रहा है तो फिर कमाल की चीज है। तो जज इनसे पूछता है कि क्या तुम्हें कोई शर्मिंदगी है कि तुमने इतने ज्यादा गुनाह किए हैं, इतने लोगों के ऊपर तुमने हथियार उठाने की कोशिश की है। तो ये बोलता है कि भैया इसमें कौन सी शर्मिंदगी की बात है कि आप लोगों ने हमारे देश में कब्जा कर रखा है, हम आपको भगाना चाहते हैं, इसीलिए हमने ये किया है। और ये, ये इतने बोल्डली बोलते हैं कि जज हैरान रह जाता है। जज बोलता है कि भैया बात ऐसे है कि तुम ये बताओ कि तुम्हारे साथ और कौन-कौन साथी हैं जिन्होंने ये किया। तो ये बोलते हैं मेरे साथ कोई साथी नहीं है, मैंने खुद ही किया ये सब कुछ। <laughs> तो, तो जज की फिर सिट्टी बिट्टी गुम हो जाती है। तो जज को लगता है कि ये बहुत यंग व्यक्ति है, इसको थोड़ा सा उन्होंने मोल्ड करने की कोशिश की कि भाई ऐसा है तुम अपनी स्टेटमेंट्स चेंज कर लो, तुम्हारे पास अभी भी टाइम है, तो हम थोड़ा सा तुम्हारे बारे में विचार कर लेंगे और हो सकता है कि तुम्हें हम यहाँ पे ना रखें, मतलब तुम्हें मौत की सजा ना दें। लेकिन ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि तुम एक जान की बात करते हो, मैं जितनी बार भी इस धरती पे आऊँगा उतनी बार मेरी स्टेटमेंट्स नहीं बदलेंगे और उतनी बार मैं यही काम करके जाऊँगा, तो रेवोल्यूशनरी ही बनूँगा और भारत माता को आजाद करवाऊँगा। तो इस पूरी बहस के बाद एट द एंड जज को यह फैसला सुनाना ही पड़ता है कि इनको फांसी की सजा दे दी जाए। अब कमाल की चीज यहाँ भी देखिए, जैसे भगत सिंह वाले केस में होती है, सेम यहाँ भी होती है कि इन इनके जो आ, कुछ रेवोल्यूशनरी बाहर होते हैं वो इनकी हेल्प करते हैं, कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके इनको ऐसे आ, कुछ टूल्स दे के जाते हैं हिडन वे से कि जिससे ये जेल की सलाखें काट पाए और अपने साथियों के साथ वहाँ से फुर्र हो पाए। अब यहाँ पे क्या होता है कि वो जितने भी आर्मामेंट्स देखे जाते हैं इनको, इन्होंने दबाए होते हैं जमीन में, मिट्टी में, लेकिन क्या होता है फिर से कोई शिकायत कर देता है ब्रिटिशर्स को और ये जो प्लान है इनको अबॉर्ट करना पड़ता है और अगेन वो जो टूल्स होते हैं वो ब्रिटिशर्स को मिल जाते हैं और अगेन इनके साथ क्या होता है, इनको फिर से मतलब कि जेल में ही रहना पड़ता है और एट द एंड इनको एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, फांसी पे चढ़ा दिया जाता है। तो ये इनके वेलर की कहानी है, इनकी ब्रेवरी की कहानी है और इन्हीं से इंस्पायर्ड आगे होंगे भगत सिंह। और अपने पर्स की एक पॉकेट में जिसकी फोटो भगत सिंह रखा करते थे उनका नाम है करतार सिंह सराभा। ये है जबरदस्त पर्सन, ठीक है भाई। तो आपके रोंगटे तो खड़े हो ही गए होंगे ऐसे ऐसे लोगों के बारे में जान के। साथ में एक और चीज कमाल की बता देता हूं, ये है सोहन सिंह भाकना। तो ये भी जब यहाँ पे भारत में आ रहे होते हैं, मैंने बताया था कि रासबिहारी घोष को ये सब लोग मिलते हैं, उसके बाद अंग्रेजों को पता लग जाता है और इनको पकड़ लिया जाता है। ये इनका जेल का सीन है। तो इनको शुरू में तो फांसी की सजा दी जाती है, लेकिन बाद में इनकी फांसी की सजा को तब्दील कर देते हैं जज। किस सजा में?
उम्र कैद की सजा में। और उम्र कैद कितनी मिला करती थी? 16 साल की। और इनको अंडमान की जेल में फिर भेजा गया। यहाँ पंजाब से फिर अंडमान वाली जेल में जैसे भेज दिए जाए। तो यहाँ पे भी बहुत सारे लोग थे देखिए जेल के अंदर, और उनके साथ बिल्कुल खराब बर्ताव हो रहा था, ना उनको खाना अच्छा मिल रहा था, ना उनकी बीमारी का कोई फिक्र था किसी को। आज की डेट में भी मैं आपको बताऊँ ना रियलिटी, मैं रियल चीज बता रहा हूँ आपको, आज की जेलों में भी क्या हो रहा है आपको कोई नहीं बताने वाला। आज की जेलों में भी ना कैदियों का इतना बुरा हाल है, इतना बुरा हाल है कि भैया कैदियों की कैद पूरी हो चुकी है, उनकी सजा पूरी हो चुकी है, बट आज की डेट में उन कैदियों को छुड़ाने वाला कोई नहीं है, उनका परिवार से ही कोई नहीं आता है। ऐसे ऐसे भी हाल चल रहे हैं जेल के अंदर कैदियों के, और बहुत ही खस्ता हाल में कैदी रह रहे हैं, उन्हीं हाथों से वो लेटरिन धो रहे हैं, साबुन है नहीं है, उन्हीं हाथों से वो खा रहे हैं। बहुत ज़्यादा दुर्गति है नॉर्मल व्यक्ति की जेल के अंदर भी, सच बता रहा हूँ ये मैं आपको, हमें तो सब पता है। अब आप सोच रहे हो कैसे पता, बहुत सारे लोग हैं हमारे भैया, जेलर भी हैं कुछ, हमें जानते हैं, ठीक है, वो बताते हैं हमें। तो <clears throat> यहाँ पे क्या है कि ये बहुत सारी प्रोटेस्ट करते हैं कि अंदर जो कैदी हैं उनको भी अच्छा बर्ताव, अच्छा खाना दिया जाना चाहिए, जिसके बाद बहुत सारे मतलब कि अंदर नए नए जो बदलाव हैं वो देखने को मिलते हैं, और अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन भी होता था वो भी खत्म हो जाता है जब ये अपनी प्रोटेस्ट अंदर भूख हड़तालें करते हैं। और यही चीज जो है आगे आप चल के देखें कि भगत सिंह भी करते हैं। और ये 16 साल के बाद जेल से बाहर आ जाते हैं। जेल से बाहर आने के बाद ये क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा जो मजदूर यूनियंस हैं या किसान हैं उनके साथ जुड़ के ये बहुत सारी प्रोटेस्ट में भाग लेते हैं। बहुत बार फिर से वापस से जेल में जाते हैं, फिर से बाहर आते हैं। आधी ज़िंदगी ये बेचारा ये व्यक्ति जेल में निकाल देता है भाई, किसके लिए? भारत देश के लिए, भारत की आज़ादी के लिए। और इस व्यक्ति को कोई जानता ही नहीं आज की डेट में। कमाल की चीज़ है यार, ये भी है। सारी आज़ादी कोई गांधी जी तो नहीं ले गए भैया, यहाँ भी तो लोग थे जो कुछ कर रहे थे देश के लिए, इनको कोई जानता ही नहीं है। कमाल की बात है ना। तो क्रेडिट वाली गेम है यहाँ पे सारी की सारी। और 1968 के आसपास फिर इनकी डेथ होती है एट द एंड, जब इनका जीवन बिल्कुल इतना कुछ ये कर चुके होते हैं, एंड में न्यूमोनिया हो जाता है इनको, इनके पास भी कोई <clears throat> मतलब ये समझिए कि इलाज करवाने तक के पैसे नहीं है, तो एट द एंड फिर ये इस देश मतलब इस दुनिया को छोड़ के जाते हैं। तो ये हमारे सुपर हीरो हैं जो हमेशा हमें याद रहेंगे। और एक और चीज़ है, लाला हरदयाल के बारे में भी थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये भी वो प्राइमरी लीडर हैं जिन्होंने इस यूनियन को या इस गदर पार्टी को स्टार्ट किया था। तो इनके बारे में कुछ कुछ चीज़ें बताता हूँ। इन्होंने क्या किया था, इंडियन सिविल सर्विसेज इन्होंने पहले फोड़ा और फिर उसको छोड़ दिया, और ऑक्सफोर्ड से भी इनको स्कॉलरशिप मिली हुई थी, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें इनकी अचीवमेंट्स मैं बता रहा हूँ आपको। इन्होंने गदर पार्टी को फाउंड किया था अमेरिका में, ये भी मेन फाउंडर थे और ये लोग तो है ही थे साथ में। और इन्होंने Indian nationalist publication Vande Mataram madam Bhikaiji Cama वाला जो है उसमें भी काम किया हुआ था। ऐसे कुछ कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे, तो ये कुछ कुछ चीज़ें इनके बारे में छोटी मोटी मैंने एक्स्ट्रा बता दी हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा एग्जाम रेलिवेंट नहीं है जो चीज़ें बताई हैं, बट ठीक है, मेरे को लगा कि बता देना चाहिए। अब इसके साथ ही अगला इंसिडेंट जो होता है वो होता है ये कोमागाटा मारू शिप इंसिडेंट। अब यहाँ पे ये जो अभी व्यक्ति दिखाई थे ना मैंने, सोहन सिंह भाकना, यही हेल्प करते हैं बाबा गुरदित की। इसके अंदर जो मेन लीडर हैं वो बाबा गुरदित हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो बाबा गुरदित हैं ये देखते हैं कि पंजाब के अंदर या हमारे देश के अंदर जो बहुत सारे लोग हैं उस टाइम पे देखिए फेमाइंस वगैरह कितने आए, और कभी बाढ़ आ रही है, कभी सूखा पड़ रहा है, अंग्रेजों से दुखी हैं लोग, जो किसान हैं वो वैसी आत्महत्या करने को मजबूर हैं। तो ये व्यक्ति देखते हैं कि भैया हमारे देश में बहुत सारे लोग गरीबी से मर रहे हैं, तो उनको अपलिफ्टमेंट कैसे मिलेगी। जब वो अपलिफ्टेड होंगे या कुछ बड़ा काम करेंगे तो उनको ये इंस्पायर करते हैं या वो लोग इनसे मिलते हैं कि भैया हमें भी यहाँ से कहीं बाहर लेके जाइए ताकि हम कुछ अच्छा कर पाएँ। तो ये सोचते हैं कि इनको कनाडा शिफ्ट कर देते हैं और बहुत सारे लोग तभी से कनाडा जाना शुरू कर देते हैं। ये समझ लीजिएगा, इमिग्रेशन जो है वहाँ पे हो रही होती हैं। तो <clears throat> ये एक तरह से इनका भी मेन मोटो क्या रहता है कि वहां पे लोग जाएं, बहुत सारा काम करें, बहुत सारी डेवलपमेंट करें, फिर वहां से बहुत सारा फंड भी रेज होगा जिससे कि पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन जैसे गदर पार्टी है उसको फंड मिलेगा और वो कुछ बड़ा काम कर पाएंगे, क्योंकि बिना पैसे के वैसे भी कुछ काम नहीं हो सकता था। तो एक तरह से ये क्या करते हैं, एक बहुत बड़ा शिप जो होता है ना, कोमागाटा मारू शिप होता है, ये <clears throat> एक हांगकांग का शिप है या जापानीज शिप कह लीजिए। ये जापानीज शिप को हायर करते हैं और इनकी हेल्प कौन करते हैं, सोहन सिंह भाकना। और यही वो व्यक्ति हैं बाबा गुरदीत जो आर्मामेंट्स जो था ना ये भी सप्लाई करते हैं इन लोगों के लिए, आ, सोहन सिंह भाकना की जो गदर पार्टी है उसके लिए, ठीक है। आर्मामेंट्स मतलब कि हथियार। तो वो जो है सोहन सिंह भाकना वो इनकी हेल्प करते हैं शिप को हायर करने के लिए, कोमागाटा मारू शिप को। अब यहाँ पे जितने भी ये लोग हैं आप देख पा रहे हैं, अभी इनकी स्टोरी आपको इस पिक्चर से रिवील हो जाएगी और आपको एकदम से इस पिक्चर को देख के ना कुछ कुछ होने लग जाएगा थोड़ी देर में। अभी मैं समझाऊंगा कब होगा। आप देखिए कैनेडियन गवर्नमेंट के अंदर क्या हो रहा था उस टाइम पे कि बहुत सारे जो कनाडा के लोग हैं वो हल्ला मचा रखा था, उन्होंने दंगा मचा रखा था कनाडा में कि भैया कोई भी भारतीय को यहाँ कनाडा में ना आने दिया जाए, इन लोगों को यहाँ से बाहर निकाला जाए, ये विदेशी हमारे देश में क्यों आ रहे हैं, इस तरह का उन्होंने हाहाकार मचा रखा था। तो उनके सप्रेशन में आके जो कैनेडियन गवर्नमेंट है उसने क्या किया, दो रूल पास किए। पहला रूल तो ये कि अगर कोई भारतीय हमारे यहाँ पे आना चाहता है तो बीच में, ये सिर्फ भारत के लिए नहीं बाकी देशों के लिए भी था कि बीच में वो कहीं रुके ना, डायरेक्ट वो अपने देश से हमारे देश में आएगा तभी हम अलाउ करेंगे, नहीं तो हम अलाउ नहीं करेंगे उस व्यक्ति को यहां आना। यानी बीच में वो कहीं रुक नहीं सकता है। क्यों क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि उन्हें भी ये डर था कि शायद ये भी कहीं रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज के लिए या कोई आर्मामेंट्स जहां पे ना ले आए या जैसा भी उनके डाउट्स थे तो इस वजह से उन्होंने ये कंस्ट्रेंट लगाया। दूसरा ये लगाया कि अगर कोई भी विदेशी आएगा, अगर तो उनका कोई बंदा आएगा, गोरा आएगा, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कोई विदेशी यानी भारतीय जैसे हैं, ये अगर वहाँ पे पहुँचेंगे कनाडा तो इनको एक बंदे को 200 डॉलर देने पड़ेंगे, जो कि एट टाइम्स ज़्यादा था गोरों को जितने देने पड़ते थे, फिरंगियों को जितने देने पड़ते थे, है ना? तो ये बहुत बड़ा अमाउंट था। ये दो कंडीशंस इन्होंने इंपोज कर दी ताकि ज़्यादा लोग इनके देश में कनाडा वाले मतलब कनाडा में ना आ पाए। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, बाबा गुरदीत जो होते हैं, ये टोटल 376 पैसेंजर्स को लेके निकलते हैं और ये निकलते कहाँ से? हांगकांग से निकलते हैं। जबकि मैंने क्या बताया, कैनेडियन गवर्नमेंट क्या बोलती है कि अगर आपको भारत से आना है तो डायरेक्टली क्या कीजिए, बंगाल से चलिए और बाहर यहाँ पे हमारे यहाँ पे कनाडा में पहुँच जाइए। समझ रहे इस चीज को? लेकिन यहाँ पे ये कहाँ से चल रहे हैं? हांगकांग से चल रहे हैं। और यहाँ पे 340 सिख थे इसमें, 24 मुस्लिम थे और 12 हिंदू थे। और ये जब पहुँचते हैं वहाँ पे एक महीने के सफर के बाद कनाडा के अंदर, तो वहाँ पे इनका कोई वेलकम नहीं करने वाला होता, उल्टा वहाँ पे इनको रोक दिया जाता है बाहरी, और सिर्फ जो 15-20 लोग होते हैं उन्हीं को अलाउ किया जाता है कनाडा के अंदर आने को, बाकियों को क्योंकि वो व्यापारी लोग होते हैं तो उनको अलाउ किया जाता है, बाकियों को रोक दिया जाता है कि भैया इनको हम यहाँ पे इमिग्रेट नहीं करेंगे, यहाँ पे आने नहीं देंगे। और ये जो इनके ऊपर अलग-अलग रूल्स लगा दिए जाते हैं। फिर जो बाबा गुरदीत होते हैं ये, ये वहाँ पे हायर करते हैं बाहर अपने कॉन्टैक्ट्स के थ्रू कुछ लोगों को हायर करते हैं, कुछ वकीलों को हायर करते हैं, और वो जो है वकील फिर आगे वहाँ पे बहस करते हैं कोर्ट के अंदर जाके और जीत जाते हैं। लेकिन जीतने के बाद कैनेडियन गवर्नमेंट फिर भी अलाउ नहीं करती इनको, वो फिर से कुछ ना कुछ पे चढ़ा देती है, जिसके बाद फिर से एक फाइव बेंच की यूनियन बनती है जजों की, फिर वहाँ पे जाता है केस। लेकिन वो लोग क्या है एट द एंड मुकर जाते हैं जज कि नहीं भैया हम नहीं अलाउ करेंगे, यानी under the suppression of Canadian government इन लोगों को एंटर नहीं किया जाना देते, और साथ में इनको ना कोई राशन दिया जा रहा है, ना पानी दिया जा रहा है पीने के लिए, और डेढ़ दो महीना वहीं पे लटका रखा है। बहुत परेशान ये लोग, और इनकी फोटो खींची जा रही है। अब आपको ये फोटो थोड़ी अजीब सी लगेगी, आप पूरी फोटो में देखिए, ध्यान देना दोस्तों, इस पूरी फोटो को देखो, ये फोटो कैनेडियन गवर्नमेंट ने खींच रखी है, लेकिन एक भी बंदा आपको इसमें मुस्कुराता चेहरा नहीं दिखेगा। सब चेहरे जो है ना मुरझाए हुए हैं और परेशान हैं, कितने खस्ता हाल में है। एक चेहरा आप बता दीजिए मुझे कि जो हंस रहा हो इसमें, ध्यान से देखना इस फोटो को। मैंने बोला ना कि ये जो है ये पूरी की पूरी, बच्चे को भी देखो, ये पूरी व्यथा बता रही है ये फोटो अकेली खुद कि इनके साथ कैसा बर्ताव किया गया। उसके बाद इनको इतना ज्यादा परेशान टॉर्चर करने के बाद वापस से भारत भेज दिया गया, और भारत में ये जब कलकत्ता पे आते हैं तो वहाँ पे कोई इनका स्वागत करने के लिए नहीं होता, उल्टा ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगता है ये रेवोल्यूशनरी आ गए हैं, क्योंकि जो सिख थे वो बहुत ज्यादा रेवोल्यूशन उस टाइम पे भी कर रहे थे। तो आपको पता है, अच्छा मैंने एक और चीज बताई थी कि ये लोग <clears throat> जो गदर पार्टी वाले हैं, क्योंकि वर्ल्ड वार चल रहा था उस टाइम पे, तो वर्ल्ड वार की आड़ में यहाँ पे आ रहे थे, क्योंकि वो सीधा सीधा गवर्नमेंट पे प्रेशर बनाना चाह रहे थे कि भैया हमारे लोग ना आपके अगेंस्ट हैं, सिंपल सी बात ये है। तो एक ये कारण था कि जैसे ही ये लोग यहाँ आते हैं, इनको ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, गोलियां चलानी शुरू कर देते हैं, तो 20 लोग तो मर ही जाते हैं इसके अंदर, डेड हो जाते हैं कंप्लीटली, और 200 लोग घायल हो जाते हैं उनकी गोलियों से। और उन 200 लोगों, उस मतलब टोटल लोगों में से ना, टोटल जितने भी लोग वापस आते हैं, 200 लोगों को कैद कर लिया जाता है, कुछ को अगेन उम्र कैद दे दी जाती है, कुछ को फांसी की सजा दे दी जाती है अननेसेसरीली, जबकि ये लोगों का कोई दोष नहीं होता है इस चीज में। तो ये जो है कोमागाटा मारू इंसिडेंट, इसके लिए आज भी कैनेडियन गवर्नमेंट जो है ना अपनी संसद के अंदर क्षमा मांगती है, और बहुत सारी पार्क्स भी इसके लिए बनाई गई हैं कनाडा के अंदर, और एक टिकट को भी लॉन्च किया गया था, ये टिकट आप देख सकते हैं, ये अपनी शर्मिंदगी को जाहिर करने के लिए जस्टिन ट्रूडो हैं जो वो ये काम करते हैं। ठीक है भाई, तो वो ये चीज़ मैंने आपको बताई है, बहुत डिटेल में ये चीज़ एक्सप्लेन की है। और वहां पे क्या होता है, जब ये वापस आते हैं तो जो बाबा गुरदित्ता हैं इनको भी लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट होती है। जब ये फिर जेल से बाहर निकलते हैं 16 साल के बाद, तो फिर ये गांधी जी के साथ अटैच हो जाते हैं, और फिर ये शांतिप्रिय आंदोलनों में ही उसके बाद इन्होंने कंप्लीटली भाग लिया है। तो ये जो है ये पूरा मैंने बताया कोमागाटा मारू शिप इंसिडेंट के बारे में। I hope कि आपको ये चीज समझ आई होगी। चलिए अब मैं थोड़ा सा आपको गांधी जी के बारे में बताता हूं कि गांधी जी का आगमन अब भारत के अंदर होने वाला है। 1915 में गांधी जी जो हैं वो भारत आ जाते हैं, यही हैं हमारे गांधी जी, ठीक है। और गांधी जी जो हैं उन्होंने सुभाष चंद्र बोस को एक टाइटल दिया है प्रिंस अमंग द पैट्रियोट्स, ठीक है। तो यानी कि जितने भी देशभक्त हैं, जितने भी भारत के अंदर बड़े से बड़ा देशभक्त है, उनमें से सबसे बड़ा जो प्रिंस एक तरह से कह लीजिए राजकुमार है उनका, या फिर बहुत देशभक्तों का भी देशभक्त है, वो कौन है? सुभाष चंद्र बोस। ये 1942 में इन्होंने बोला। फिर जो विंस्टन चर्चिल हैं वो गांधी जी को क्या बोलते हैं? हाफ नेक्ड सिडिशियस फकीर। अगर ये पूछ ले कोई, हाफ नेक्ड मतलब अर्धनगन, हाफ नेक्ड सिडिशियस फकीर अगर कोई पूछ ले किसने बोला, तो विंस्टन चर्चिल ने बोला। और गुरुदेव की उपाधि गांधी जी ने किसको दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर को दी थी। और टैगोर जी ने गांधी जी को कौन सी उपाधि दी थी? महात्मा की, इसीलिए इनको महात्मा गांधी बोला जाता है। फिर ओरिजिनल ऑटोबायोग्राफी जो गांधी जी की रिटर्न हुई है वो गुजराती लैंग्वेज में हुई है, इसका नाम है सत्यना प्रयोगो। और जो फ्रेंच नॉवलिस्ट है जिन्होंने गांधी जी की मतलब फ्रेंच में जो बायोग्राफी लिखी हुई है वो कौन है? रोमेन रोलैंड, ठीक है, रोमेन रोलैंड है। अब गांधी जी की जो ऑटोबायोग्राफी है एक और है, इसके अंदर लिखा हुआ है कि my experiments with the truth. ये जो राइट हुई है ये 1922 में हुई है जब वो जेल के अंदर थे, और ये बताती है उनकी पूरी की पूरी लाइफ जो 1869 से 1921 की है वो कंप्लीट किस में बताई जाती है? इस बायोग्राफी में बताई जाती है, my experiments with the truth में। और इसको ही बाद में ट्रांसलेट कौन करता है? महादेव देसाई करते हैं इंग्लिश में ट्रांसलेट। तो ये जो है कुछ कुछ फैक्ट्स हैं गांधी जी के बारे में।
जो मैंने बताए। अब गांधी जी बहुत सारी मूवमेंट्स भारत के अंदर करते हैं, लेकिन वो मूवमेंट्स को मैं यहाँ नहीं पढ़ाऊंगा। वो मूवमेंट्स जैसे जैसे टाइम लाइन चल रही है हमारी वैसे वैसे ही मैं पढ़ाऊंगा। ये अभी हम पहुंचे 1915 में, इससे पहले कोमागाटा मारू और ये सब जो है गदर पार्टी वाले, ये 1913 की बातें चल रही हैं, अब ये 1915 पे आ गए हैं। ऐसे करके हम देखिए कि पूरा टाइम लाइन के साथ चल रहे हैं, मैं कहीं भी बीच में ब्रेक नहीं कर रहा हूँ टाइम लाइन। जहाँ भी कहीं एक बार फास्ट फॉरवर्ड करके जाते हैं तो वापस से हम मेन टाइम लाइन पर ही आ जाते हैं। तो ये वापस से हम मेन टाइम लाइन पर आ गए हैं। आगे देखिए कि क्या है फिर उस अकॉर्डिंग, ठीक है भाई। तो ये जो है यहाँ तक करते हैं। आज गांधी जी का आगमन हो चुका है, अब चीज़ें कैसे कैसे आगे प्रोसीड होंगी हम देखेंगे इसके अंदर। एक और चीज़ मैं बता दूं कि यहाँ पे देखिए अभी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा है और गांधी जी भी यहाँ 1915 में यहाँ है, और यहाँ पे जो कांग्रेस है, मॉडरेट्स हैं जो, उन्होंने पहले तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं किया था कि हम आपके साथ देंगे वर्ल्ड वॉर वन के अंदर, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट उनको बोलती है कि आपको हम बहुत सारे राज्यों के अंदर एक तरह से वो समझ लीजिए कि सेपरेट इलेक्टोरेट दे देंगे, आप यहाँ पे अपने भारतीयों को खड़ा कर पाएंगे और यहाँ पे राज कर पाएंगे। तो फिर ये जो मॉडरेट्स हैं ये मान जाते हैं और बहुत सारे लोग वर्ल्ड वॉर वन के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। स्पेशली आप देखिए पंजाब के एरिया से बहुत सारे सिख जाते हैं बाहर और वहाँ पे बहुत सारे लोग मारे भी जाते हैं क्योंकि वो भारत की तरफ से लड़ रहे हैं। आप समझिए इस चीज़ को। तो यानी कि उनको हम कि, किस लिए बोलेंगे, वो भी देश की आज़ादी के लिए तो लड़े भाई, नहीं तो उनको बेचारों को क्या ज़रूरत थी अंग्रेजों के लिए लड़ने की बाहर जाके विदेशियों से। तो वही वाली चीज़ यहाँ पे भी देखी गई। और एट द एंड क्या होता है कि दस ग्यारह राज्यों के अंदर एक तरह से समझ लीजिए कि इनको जो कांग्रेस वाले लीडर्स हैं या मॉडरेट्स हैं इनको राज करने के लिए भी दे दिया जाता है बाद में। लेकिन होता क्या है कि इसके अंदर ये स्पेशल रखा जाता है कि भैया ये जो एजुकेशन सेक्टर हो गया, हेल्थ सेक्टर हो गया, ऐसे ऐसे सेक्टर इनको दे दो राज करने के लिए। जो मेन सेक्टर है, चाहे वो डिफेंस का हो गया, पुलिस का हो गया, ऐसी चीज़ें जो पावरफुल चीज़ें हैं ना, वो ब्रिटिशर्स अपने हाथ में ही रखते हैं। तो यहाँ पे अब मैं इस चीज़ को ख़त्म करूँगा क्योंकि वर्ल्ड वार वन की बात हो रही थी तो मैंने सोचा कि कांग्रेस का उसके लिए क्या पर्सपेक्टिव था ये भी मैं बता दूँ आपको। I hope कि आज का सेशन थोड़ा सा रोंगटे खड़े करने वाला होगा, थोड़ा सा आपको भावनाओं को बहने वाला होगा, सब चीज़ें आपने इसके अंदर देखी होगी। मैंने ये एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के ये सारी की सारी भारत की हिस्ट्री आपके साथ डिस्कस की है, जो कि यूट्यूब पे अभी तक कभी नहीं मैंने पढ़ाई है, क्योंकि ये सब चीज़ें जो है ना ये पेड़ के लिए ही होती हैं। यूट्यूब पे तो लोग बस उनको फटाक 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 टक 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 ऐसे चाहिए होता है, है ना। यहाँ पे आपको तसल्ली से मैं हर चीज़ को पढ़ा रहा हूँ, छूटेगा कुछ नहीं। आपसे कोई बंदा, आप कहीं झुंड में खड़े हो ना, तो मैं बोल रहा हूँ कि एक आप ही होगे जो एकदम सेपरेट दिखोगे अपनी नॉलेज के हिसाब से, तो आपको सब पता है। हाँ ठीक है भाई, चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, see you, love you all.